हेलो फ्रेंट्स वागत है आपके पहनी यूट्व चैनल ग्रोव अप्रेटर्स पर फ्रेंड्स आज कीश वीडियो में एनलाइस करेंगे कि कल निफ्टी 50 और बैंग निफ्टी की वीकली एक्षपायरी थी और कल है निफ्टी 50 की वीकली एक्षपायरी तो थोड़ा सा डीट और क्या-क्यावस हमें देखने को मिल सकते है अफ्रेट के लिए और डाउंसेट के लिए इस वीडियो में बने रही है और जो लोग इस चैनल पर नाई है चैनल को जुरो सब्सक्राइब ले और जो मेरा टेलिग्राम चैनल है अगर आप लेंडिंग परपस से जोईन करना चा सब्सक्राइब करते हैं अगर आपको जोईन करना है तो जोईन कर सकते हैं और कई दिनों से मैंने कोई भी लेवस अपडेट नहीं करें ना मैंने यूटूब पर कोई भी एंस की वीडियो डाली है लेकिन अब मैं जरूर कंट्यूनियू करूंगे और कल से आपको नए वो मैं टेलिग्नाम चला पर अप्डेट कर दूँगी तो चली चलते हैं चार्ट पर और यहां पर फिलाल एनलाइस कर लेते हैं बैई निफ्टी को वन डे टाइम फ्रेम पर तो आज के अगर कैंडल को देखें तो आज की जो कैंडल बनी है रेड कैंडल है और बेरिस नहीं करूंगी जब तक मुझे यहां पर कोई प्राइजेक्शन या फिर बुलिश चैनल बनी है अगर लोग ब्रेक करती है यानि कि कल अगर लोग होता है तो नेक्स्ट जो सपोर्ट निकल करा रहा है वह 45500 का 45500 का राउंड नमर यहां पर यह हमारे लिए इंपॉर्टन हो हम लेकर चल सकते 45000 का राउंड नमर यानि कि यह स्ट्रॉंग लेवल है 45500 एक लेवल होगा अगर इसको ब्रेक करेगगत तो next यह आँपर 45500 का राउंड नमर हमें पर कोई जो है बुलिश केंडल या फिर कोई यहां पर पैटन क्रियेट होगा या फिर यहां पर कोई प्राइजेक्शन चेंज होगा तब ही सुनेरों हम क्या देख सकते हैं अप साइड के लिए अब हम जो भी कौनिटी टेट करेंगे वो करेंगे स्मॉल ध्यान रखेगा और इम्पॉर्टेंड हमारे पास यहां पर आज के केंडल बनी है ध्यान ने के फिर यहां पर यहां पर यहां पर आज की केंडल यह हमरे लेक्ट है अगर इस केंडल का हाई या फिर नहीं करता सब्सक्राइब करें और 50 यह में से फिर से रिजेक्शन फेस करके फिर से मूफ करें डाउंसेट लेकिन हमारे पास जो स्ट्रॉंग एक लेवल है 47,200 का राउंड नंबर इसको ब्रेक करने स्टार्ट करेगा तब हमारा यहां पर व्यू चेंज होगा अपसाइड के लिए इस तो देखे मार्केट यहां पर गैब डाउं ओपन हुआ काफे ज्यादा गैब डाउं ओपन हो ओपन होने के बाद एक मूवमेंट दिखाया अफसाइड लेकिन हाई और लो अगर मार्क करें तो हाई ब्रेक नहीं किया और धीरे-देरे करके मूवमेंट दिखाया तो फिलाल मैंने ट्रेड नहीं किया अभी जब मैं वीडियो बना जी तब मैंने चार्ट को ओपन किया था तो किसने किसने यहां पर ट्रेड प्लान किया जरूर बताएगा कमेंट बॉक्स में और देखे एक्जेक्ट मार्केट ने 46,000 के आसपास सही सपोर्ट लिया है हैमर केंडल बनी अब देखना है कि मार्केट यहां पर पर परफॉर्म किस तरह से करता है अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है या फिर गैप आप ओपन होता है तो दोनों कंडिशन में आपको वेट करना होगा फर्स कंडल को देखिए उसके कोडिंग के ट्रेड को प्लान क क्लिए क्योंकि हमारा प्राइशेशन यहां पर क्या होगा कंटीन्यू डाउन सट लेकिन अगर यहां पर डाउन सट का मुवेंट नहीं मिलता हो सकते यहां पर ओपन होने कि बात कुछ टाइम स्पेंड करें और प्राइशन मना कर मूफ करें अपको क्या करना है इस्मॉल यह वाला एरिया 46,390 एराउन लेवल 46,390 एराउन लेवल और मार्केट ने काफी देर यहां पर रेंज बनाई थी तो इसको भी मैं यहां से यह जो लो है इसको माक कर लेती हूं 46,250 एराउन लेवल 250 एराउन लेवल ती हमारे लिए क्या रहेगी रेंज यानि कि अगर प्र है और यहां से फिर से rejection phase करके move करें downside के फिलाल मेरा भी यहां पर नहीं है upside के लिए दियाने के मैं आपको बार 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 पता रही हूं क्योंकि upside क्लिए trade हमारे लिए क्या रहेगी रिस्की आपको logic के साथ में और SL ज़रूर लगा कर रखना है upside क्लिए तो यह हमारे upside के target होगा 46,390 round level होगा अगर इसको break करेगा तो next फिर हमारे पास यहां पर जो level है 46,565 का level यह दो target upset देखने को मिल सकते हैं अगर इसको break करेगा तो next फिर हमारे पास जो level निकल कर आएगा वो हम लेकर चल सकते हैं 46,750 round level तो यह छुटे-छुटे से level से फिर ध्यान रखेगा य अगर और बात करें अगर यहां पर डाउन सेट लिए अगर उपन होने के बाद यहां पर प्राइशन दिखाई देगा देखी देगर तो हम प्लान करेंगे और तो टार्गेट निकल कर आ रहे वह हो यहां पर अगर एक सेकंड हैं यहां पर देख लें कि यहांपर जो target है भ बहुत नेतले वाला लेबल एट थर्टी है और उसके बाद नेक्स यहां पर सिकस्टी रोण लेवल है तो यह कुछ लेवल होंने क्लिए मार्कर लेते हैं यहां पर यह हमारे पर फरस्ट हर रोगा एट फोर्टी के आसपास का नेक्स यहां पर 660 round level और उसके बाद next यहाँ पर 500 का round number 45 500 का round number तो यह target downside देखने हुआ बिल सकते front और यह target upside तो चलिए एक बड़ यहाँ पर हम Fibritismant Tool को ले लेते हैं और आज का High, Latest, High और Low Mark करते हैं क्योंकि बड़ी movement है यहाँ पर यहाँ पर यह बड़ी movement है तो आज का High और Low Mark का लिया है अब देखिए यहाँ पर 0.5 और 0.6 का level यानि कि अभी हमने जो level निकाला है वो हमारा क्या है 0.5 का और यहाँ पर यह क्या है 0.6 का level तो important level से और यहाँ पर क्या है 50 EMA अगर market move करता offset तो हो सकता है 0.5 या फिर 0.6 के एरिया से फिर से rejection phase करें क्योंकि यहाँ पर 500 का round number भी है तो मेरा view यह है कि यहाँ पर अगर movement दिखाता है और इस एरे के आस पास पर कोई rejection candle या फिर कोई projection यहाँ पर दिखाई देता है downside के लिए तब हम यहाँ पर downside का trade plan कर सकते हैं offset के लिए मैं आपको बार-बार बता रही हूँ कि offset के लिए जो भी trade होगी वो अमरे लिए क्या रहेगी risky तो इन सारे levels का ध्यान रखेगा चलिए इसको remove कर देती हूँ चलिए अब देख लेते हैं nifty 50 को तो हम बात करें यहाँ पर अगर nifty 50 की one day time frame पर देकि nifty 50 में भी जो candle बनी वो बनी है rejection candle है और यहाँ पर जो है buyers ने try क्या है लेकिन sellers बहुत ज़्यदा हावी है तो next जो support निकल कर आ रहे है nifty 50 में वो है 21,445 round level यहाँ पर यह जो इस candle का low ही है यहाँ पर ले सकता है 21,440 round level अगर इसको भी ब्रेकर ने start कर देता है तो फिर हमारा पास जो next जो लेवल निकल कर आएगा फ्रेंड वो होगा यहाँ पर 50 EMA ध्यान रेके का next जो target हम लेकर चलेंगे वो हम लेकर चल सकते 50 EMA अगर यह support यहाँ पर ब्रेक करता है यानिकि 21,440 round level है अगर इसको ब्रेकर ने start कर देता है तो हमारा जो next target होगा वो हम लेकर चल सकते है 21,000 के आसपास का यह हमारा next target होगा यानिकि 50 EMA तक लेकिन अगर यहाँ पर यह support ब्रेक नहीं होता है और यहाँ पर कुछ time spend करें तो देखना होगा कि अगर यहाँ पर कोई projection या फिर कोई pattern create होता है bullish pattern तब scenario हम देख सकते हैं अफसेट लिए otherwise हो सकता है यहाँ पर कुछ time spend करें और उसके बाद यहाँ पर break करें downside क्लिए क्योंकि जो scenario जो projection अब दिखाई देने लगा है वो नजर आ रहे हैं यहाँ पर downside क्लिए अभी strong support बना हुआ है 21 440 राउन लेवल यानिकि 5 फ्रेंट के आसपास का है देखना यह कि यहाँ पर इसको break करता है यहाँ पर support बनाता है अगर support break होगा तो फिर से यहाँ प करता है और market अगर यहाँ कहीं पर open रहते हैं अगर low break नहीं करता तो हो सकता है price फिर क्या करेगा इसी candle के अंदर आपको जो है move करता हुआ मिल सकता हो सकता है यहाँ पर market क्या करे रेंज बनाएं यानिकि sideways भी मिल सकता है यहाँ पर यहाँ पर जो है expiry एक सेकंड इनको remove कर देते हैं अब चार्ट के यहाँ पर स्रट कर लेते हैं सारे चीज़ें यहाँ देखें निफ्टी भी जो है काफी ज्यादा तो फिलाल जो जो प्राइशन नजर आ रहा है वह क्या नजर आ रहा है डाउन सेट के लिए और market के 50 अमेके नीचे यहाँ पर अगर हमा करें तो यह वाला एरिया है 21,700 का राउन नमबर यह हमारे लिए इंपोर्टेंट होगा तो प्राइज अगर यहाँ पर ओपन होने के बाद अगर मुवमेंट दिखाता है धीरे-धीरे करके तो हो सकता है यहाँ कहीं से फिर से यहनी कि 700 के आस्वा से हो का राउन नमर यानि कि यहाँ पर यह जो आज कहाई है इसके हाई के आसवास का टार्गेट दिखा सकता है अगर से बैंड के उपर और फिफ्ट अमे के ऊपर सस्टेंड करता है तो इसी का थ्यान रखना है यहाँ पर 700 को जो लेवल है अगर मूवमेंट दिखाता है तो थो से एक मुवमेंट आपसेट देखने को मिल सकता है और अगर ब्रेक करता है डाउंसेट तो डाउंसेट हमेरे पास जो टार्गेट होंगे चले हमारे लेते हैं तो नेक्स्ट यहां पर जो टार्गेट निकल कर आ रहा है वह है हमारे पास तो सबसे पहले लो माक करें तो और बीच में 500 500 के नीचे जो है मार्केट सस्टेन नहीं कर पा रहा है तो ले लेते हैं यहां पर 21,495 राउंड लेवल तो यह पूरे का पूरे एरिया हमारे लिए क्या काम कर सकता है सपोर्ट का तो थोड़ा सा आपको यहां पर देखकर चलना है कि यहां पर प्राइस किस तर का राउंड नमबर 700 और अगर इसको ब्रेक कर देता है तो नेच्ट यहां पर फिर मारा पास टार्गेट निकल करा रहेगा वह हम लेकर चल सकते हैं यहां पर 755 राउंड लेवल यहां पर यह हमारा नेक्स टार्गेट होगा यहां पर यह और इसको अगर इसको ब्रेक है gap down open होता है अगर gap up open हो जाता है suppose 700 के आसपास तो हो सकता है यहां पर 50 में से फिर से rejection phase करके फिर से fall दिखाता है तो फिर हमारे पास यह सारे सारे क्या है level support के हैं यानि कि इस level के आसपास का target हमें देखने को मिल सकता है लेकिन अगर यहां पर support बनाता है 50 यह में कि उपर अगर निकलता है तब हम यहां पर व्यू रख सकते हैं अप्सेट क्लिए फिर हमारे पास जो टार्गेट होगा वह हम लिकर चलेंगे यहां पर सबसे पहले कि मार्केट कहां पर होता है तब हम रखेंगे अप्सेट के लिए और अगर गयाप डाउन हो जाता है थोड़ा समय वेट करना होगा फास पास नहीं कर पाया है तो एक बार आपको देखना होगा फिर बुलिश केंडल उसके कोड़ेंगी ट्रेट को प्लान करना है निफ्टी-50 में और कल है एक्सपाइरी इस जीच कभी आपको ध्यान रखना है कल एक्सपाइरी है तो यह थाइड डिटेल से स्निफ विफ्टी के लिए चलिए अब देख लिते हैं कुछ स्टॉक्स को तो सबसे पहले माद जो स्टॉक है वो है टीसेस की बात करें तो गेपड़न ओपन होने के बाद क तो ब्रेक कर देता है तो नेशन आपड़ी इंडेट फिफ्टी फाइफ और इसको भी ब्रेक कर देता है तो फिरसए बड़ा मोमेंट दिखा सकता है डाउंटइट जो लिकान आ सकता है थर्टी एइट-इेट-इनट-वंटी के आसपास लेकिन अगर यहां पर जिस सरे से तो कल अगर हाई ब्रेक करता है, 3890 को पर अगर सस्टेन करता है, तो फर्स्ट आर्गेर 3910 का, और अगर इसको ब्रेक कर देता है, तो नेच्ट ने आपर 3928 के आसपास कभी लेवल अफसाइट देखने को मिल सकता है, तीसस में, चलिए देख लेते हैं, नेच्ट नेच्ट नेवर पास है, डॉक्टर लाल पैथ लेप, अगर इसके बात करें, तो यहाँ पर अगर कर देखें, तो 50MA के नीचे मूव कर रहा है, तो नेच्ट यहाँ पर जो टार्गेट होगा 2424, और अगर इसको ब्रेक कर देता है, तो नेच्ट यहाँ पर 2410 का लेवल भी डाउन्सेट देखने को मिल सकता है, लेकिन अगर डाउन आकर इस एरिया से सपोर्ट बनाकर फिर से मुव करता है और हाई ब्रे करता है 2441 का लेवल तो फिर से यहाँ पर मुवमेंट अबसेट देखने को मिल सकता है जो ले कर जा सकता है 2460 और उसके बाद निशन यहाँ पर 2475 का लेवल जो है अपसेट देखने क करते हैं अगर करता है अब करता है तो फस्ट टारगट ही रिए परूसक्ते हैं यहां पर यह आज कहा यानि 571 और इसको भी ब्रेक करने के बाद अगर लो ब्रेक करता है तो 554 का लेवल और उसके बंदेशने आपर 550 का टार्गेट भी डांसेट देखने को मिल सकता है हिंडालकों में तो देखते हिंडालकों किस तरह से पफॉर्म करता है नेक्स्ट है मारे पास है महिंद्रा एंड महिंद्रा अगर इसकी बात करें तो यहां पर फॉल दिखाने के बाद अभी अभी सपोर्ट लिया हुआ है यहीं जो सपोर्ट के लेवल है वह है 1592 के आसपास तो कर अगर ओपन होने के बाद यहां पर लेवल को ब्रेक कर देता है तो नेक्स यहां पर जो टार्गेट होगा 1583 और उसके बाद नेक्स यहां पर 1571 का लेवल देखने को मिल सकता लेकिन अकर support बनाता है और move करता है तो टार्गेट हम लेकर चाल सकते है 1606 का लेवल अगर इसको ब्रे करके स्थिन कर जाता है तो कल अगर open होने के बाद यहांपर move करता है 2766 का level इसको करता है तो 2788 और तो यहांपर 2804 का level देखने को मिल सकते हैं लेकिन अगर यहां पर कहीं पर rejection phase करता है और फिर जिखा दिख तो फिर यहां पर हमें फॉल देखने को कि आपसपास फिलाल डाउं सटले थोड़ा सा जो है रिस्की नज़रा रहा है जो व्यू है यहां पर पिडिलाइट में वह नज़रा रहा है अपसाइट ले हो सकते है प्राइस ओपन होने बाद थोड़ा सा डाउन है और उसके बाद मूफ करें अपसाइड तो आप इन को विडियो पसना देती विडियो को लाइक ज़रूर करेगा मिलते हैं नेक्स्टी विडियो में तब एक लिए गुडबाई एंड थैंक्स और वाचिंग